काश मेरे दादाजी ने एमआरएफ के शेयर ले ली होते, टीसीएस के, इंफोसिस के शेयर ले ली होते, तो आज के दिन हम करोड़ों में खेल रहे होते। आपके पोता और आपके पोती आपके लिए ये बात नहीं बोले, इतना आप मेक श्योर कर लीजिएगा। आपकी जेब में पैसा है, लोग पूछेंगे भैया कैसा है। मैंने अपने कॉलेज के समय में अपने कैपिटल को जीरो करा था stock market में 3 बार। आप मुझे किसी भी चीज में हरा सकते हैं, बट ये जो मेरा स्किल है मैं इसका मास्टर हूं। Stock market की जर्नी के 3 इंपॉर्टेंट रूल्स हैं जो आपको हमेशा याद रखना है। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B. आज के दिन मैं फाउंडर हूं invest aaj for kal के चैनल का। हमारे चैनल पे 8 लाख से ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं। साथ ही साथ अगर बिजनेस और इनकम स्ट्रीम्स की बात करें तो I am easily managing more than 10 income streams, पर यह इतनी आसान नहीं थी। लाइफ में आप कितनी बार फेल होते हैं इससे फर्क नहीं पड़ता, फर्क इस चीज से पड़ता है कि फेल होने के बाद आप क्या करते हैं। क्या आप हार मान के बैठ जाते हैं या फिर आप बाउंस बैक करने की हिम्मत रखते हैं। मेरी लाइफ की स्टोरी की बात करें तो ये फुल ऑफ Failures है, बट यूजुअली क्या होता है, फेलियर के बाद जो थोड़ी सी सक्सेस मिलती है वो लाइमलाइट में आ जाती है। आज के इस कंप्लीट डिस्कशन में मैं आप सभी से बात करने वाला हूं मेरे अपने Failures के बारे में, कुछ ऐसे Failures के बारे में जिससे आप बहुत ही ज्यादा क्लोजली कनेक्ट करने वाले हैं। मेरे Failures की शुरुआत होती है जिस समय मैं स्कूल टाइम में था। हमारे स्कूल में क्लास के इलेक्शंस होते थे। इलेक्शन में जो भी जीतता था वो सीआर बनता था। इस सीआर के इलेक्शन के लिए मैं पहली बार खड़ा हुआ सिक्स्थ क्लास में। ऑब्वियसली मैं हार चुका था। सेवेंथ क्लास में मैं वापस से सीआर के इलेक्शन के लिए खड़ा होता हूं, पूरी हिम्मत से, पावर से कैंपेनिंग करने की कोशिश करता हूं, इलेक्शन जीतने की कोशिश करता हूं, पर मैं फिर से हार चुका होता हूं। एट्थ में वापस से मैं खड़ा होता हूं इलेक्शन के लिए। इस बार मैं हारता हूं एक वोट से। ऑलमोस्ट मैं जीत ही चुका होता हूं, बट किसी कारण से एक वोट कम रह जाता है और मैं सीआर के इलेक्शन हार जाता हूं। नाइन्थ में मैं वापस से खड़ा होता हूं सीआर के इलेक्शन के लिए। इस बार मुझे टोटल वोट मिलते हैं एक वोट, और वो वोट ऑब्वियसली मेरा खुद का था। टेंथ क्लास में वापस से सीआर के इलेक्शन के लिए खड़ा होता हूं, फुल कोशिश करता हूं, फुल पावर से, फुल सपोर्ट से काम करने की कोशिश करता हूं, अपने लिए वोट गैदर करने की कोशिश करता हूं, पर अगेन टेंथ में मैं सीआर का इलेक्शन हार चुका था। इलेवेंथ में वापस से मैं सीआर के इलेक्शन के लिए खड़ा होता हूं और मजे की बात, I am very sure अब ये कोई सरप्राइज नहीं रह गया आप सभी के लिए, इलेवेंथ में मैं फिर से सीआर के इलेक्शन हार जाता हूं। ट्वेल्थ में ये मेरा टर्निंग पॉइंट था, अब मैं हारूंगा नहीं, ढंग से सुनिएगा। ट्वेल्थ में मैं सीआर का इलेक्शन तो जीतता ही हूं, बट सोने पे सुहागा इस बात का होता है कि मैं पूरे के पूरे स्कूल का हेड बॉय इलेक्ट हो जाता हूं। कहां एक जगह मैं 60 लोगों को रिप्रेजेंट करने के लिए फाइट कर रहा था, बैक टू बैक 6 साल तक हार रहा था, और अब एक साथ 3500 से ज्यादा लोगों को मैं एक साथ रिप्रेजेंट करने वाला था। यह था मेरा लाइफ चेंजिंग मोमेंट। 60 लोगों को मैं रिप्रेजेंट करने के लिए जीत नहीं पा रहा था, 3500 लोगों को मैं रिप्रेजेंट करने वाला था। और इस कंप्लीट इंसिडेंस ने मुझे लाइफ में दो इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल सिखा दिए।
सबसे पहला, आप लाइफ में कितनी बार फेल होते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, it is part of the game. Important point यह है कि फेलियर के बाद क्या आप बाउंस बैक करने की हिम्मत रखते हैं या अपने आप को हारा हुआ मान के बैठ जाते हैं। सेकेंड इंपॉर्टेंट लर्निंग जो मेरे इस इंसिडेंट्स ने मुझे समझाई, आपकी जेब में पैसा है, लोग पूछेंगे भैया कैसा है। यहां पे पैसे का मतलब सिर्फ फिजिकल मनी की मैं बात नहीं कर रहा, सक्सेस की बात कर रहा हूं। सिक्स्थ क्लास से लेके इलेवेंथ क्लास तक मुझे स्कूल में हार्डली कोई जानता था। बहुत कम लोग थे जो मेरा नाम जानते थे, इवन कुछ तो ऐसे भी लोग होंगे जो मेरी क्लास में रहते हुए भी मुझे नहीं जानते थे। ट्वेल्थ क्लास में जैसे ही मैं हेड बॉय बनता हूं, मुझे ऐसी फीलिंग आती है कि पूरा का पूरा स्कूल मेरा बेस्ट फ्रेंड बन चुका है। हर कोई मुझे जानता है, जहां पे मैं खड़ा होता हूं वहां पे लोग आके मुझसे बात करना चाहते हैं। मुझे रियलाइज हुआ कि यार मैं इतना फेमस हूं, मुझे पता नहीं था। ये होता है गेम चेंजिंग मोमेंट। अगर आप लाइफ में कुछ बड़ा करना चाहते हैं, आपको एक ऐसा स्किल ढूंढना पड़ेगा जिसमें आप कह सके कि ये मेरी मास्टरी है, इसको मैं रेगुलरली इंप्रूव कर रहा हूं, रेगुलरली डेवलप कर रहा हूं। आप मुझे किसी भी चीज में हरा सकते हैं, बट ये जो मेरा स्किल है मैं इसका मास्टर हूं। और उस स्किल के अराउंड आपको अपनी सारी की सारी रेवेन्यू स्ट्रीम्स और बिजनेस को डेवलप करना पड़ेगा। मेरे लिए वो पर्टिकुलर स्किल था stock market. मैं बेसिकली थर्ड जनरेशन हूं stock market में। मेरे दादाजी ने 1980s में स्टॉक ब्रोकिंग का काम स्टार्ट किया था, 90s में मेरे पापा ने ज्वाइन किया था। मेरे बचपन की बात करें तो घर में कार्टून नेटवर्क से ज्यादा चलता था सीएनबीसी, तो आप देख सकते हैं कि मेरा माहौल किस तरीके का था। Stock market से मेरा एक्चुअल इंटरेक्शन स्टार्ट होता है जिस समय मैं एट्थ क्लास में था। मेरे दादाजी मुझे अपने पास बिठाते थे, stock market के कुछ बेसिक पॉइंटर्स बताते थे और साथ ही साथ खुद की trade मुझसे करवाते थे। और बल्कि जो हमारे क्लाइंट्स आते थे ना, वो भी कहते थे यार बच्चे के हाथ से trade कराएंगे कुछ प्रॉफिट ही मिलेगा, और बड़ा मजा आता था मुझे। मेरी बात करें तो मेरे हाथ में एक ऐसा वीडियो गेम आ चुका था जो मेरे अलावा किसी के पास नहीं था। स्पेशली ना उस समय क्या होता था, एनएसई और बीएसई के कुछ डमी सेशंस होते थे। एवरी सेकेंड वीकेंड पे सैटरडेज को कुछ डमी सेशंस होते थे जहां पे मुझे 10 लाख, 20 लाख, 30 लाख, 50 लाख मिलते थे और उनसे मैं trading करता था डमी पैसे से। ऑब्वियसली उन डमी सेशन में मैं पैसे कमाता था क्योंकि यूजुअली डमी सेशन में market ऊपर ही जाता है और आप अच्छा खासा पैसा कमा के उठते हो। मेरे लिए it was more of a video game कि मैं वीडियो गेम खेल रहा हूं और वो भी एक ऐसा वीडियो गेम खेल रहा हूं जो मेरे अलावा मेरे सर्कल में किसी के पास हो ही नहीं सकता। मुझे बड़ा मजा आता था। ये कंटिन्यू होता रहा कुछ सालों के लिए। उसके बाद जिस समय मैं ट्वेल्थ में आया, मेरी क्लास टीचर को बड़ा इंटरेस्ट था stock market में। जीरो पीरियड होता था, मतलब जब एक्चुअल क्लास स्टार्ट होती है उससे पहले एक जीरो पीरियड होता था जिसमें हमारी टीचर हमेशा stock market की बात करती थी। और मेरे को लगता था कि यार सबको इंप्रेस करने का इससे अच्छा मौका नहीं मिल सकता, पूरी क्लास को अपना फैन बनाने का इससे अच्छा मौका नहीं मिल सकता। ट्वेल्थ क्लास में मैंने stock market के ऊपर ट्वेंटी से ऊपर बुक्स पढ़ी ताकि उस जीरो पीरियड को मैं डोमिनेट कर सकूं। मुद्दे की बात यह है कि जाने अनजाने मैंने stock market के fundamentals और बेसिक अपने बहुत स्ट्रांग कर लिए थे।
फिर सीपीटी क्लियर होता है, आईपीसीसी क्लियर होता है, एक अच्छे मार्क के साथ, रैंक के साथ क्लियर होता है, और फिर मैं जाता हूं अपनी लाइफ चेंजिंग मोमेंट की तरफ, वो होता है मुंबई। मुंबई में मैं जाता हूं Internship के लिए। मुझे रियलाइज होता है यही तो है मेरी जगह, मैं अभी कहां बैठा था। यहां पे हर कोई स्टॉक्स की बात करता है, कंपनीज की बात करता है, डेवलपमेंट की बात करता है, ग्रोथ की बात करता है। मुझे बड़ा मजा आने लगा क्योंकि मजा भी आ रहा था और साथ ही साथ स्टाइपेंड का कुछ एडिशनल पैसा भी आ रहा था। इसके लिए मैंने सोचा क्यों ना अपन भी stock market इन्वेस्टिंग, सच बोला जाए तो trading स्टार्ट करते हैं। और मैंने अपनी stock market की trading स्टार्ट कर दी। तीन बार मैंने अपना पूरा का पूरा कैपिटल को बनाया, पूरा का पूरा जीरो, बिल्कुल जीरो बना दिया था। अभी मुझे ज्यादा दर्द इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि उस समय कैपिटल बहुत छोटा था, पर हाँ मैंने अपने कॉलेज के समय में अपने कैपिटल को जीरो करा था stock market में तीन बार। क्यों किया था उसके ऊपर आया, उससे पहले यह समझिए कि जब मैंने ये कंप्लीट स्टोरी अपने पापा को बताई कि पापा मैंने stock market में पैसा जीरो कर दिया है, वो भी एक बार नहीं तीन तीन बार, पापा बहुत खुश हुए। एंड आई वाज शॉक्ड कि ये खुश क्यों हो रहे हैं, मैंने तो जीरो कर दिया, ये खुश हो रहे हैं। मेरे पापा ने मुझे एक इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल सिखाया कि बेटा अच्छा हुआ तूने stock market में पैसा नहीं कमाया, वरना तू सीए नहीं बन पाता, तेरा मन ही नहीं लगता पढ़ाई में। उसके बाद क्योंकि मेरे सीए फाइनल के एग्जाम्स थे, मैंने stock market से एकदम दूरी बना ली, बिल्कुल फोकस किया अपनी स्टडीज के ऊपर और बहुत अच्छे मार्क्स के साथ सीए क्लियर किया। ऑब्वियसली उसके बाद सीएफए, सीएफपी, एलएलबी, बाकी सारी डिग्री स्लो होती रही। मैं हमेशा कहता हूं आपकी पहली डिग्री सबसे इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपकी फाउंडेशन स्ट्रांग हो गई, ऊपर के पिलर्स और ऊपर के फ्लोर्स बड़े आराम से लग जाएंगे। पहली डिग्री पे हमेशा फोकस कीजिए। आफ्टर माय एजुकेशन मैं stock market को तो धीरे-धीरे सीख रहा था, पापा से सीख रहा था, दादाजी से सीख रहा था, बुक्स पढ़ रहा था, लाइव market में trading से सीख रहा था। पर मेरे लाइफ में एक और बड़ा क्वेश्चन आ चुका था। एट एन एज ऑफ 23-24 मेरे सामने 30 लैक्स के ऊपर का पैकेज था एक साथ में। दूसरा ऑप्शन ये था कि मैं बिजनेस में आऊं। मैंने सोचा कि यार बिजनेस ही करेंगे। मैंने मुंबई के इतने हैंडसम पैकेज को छोड़ा और कोटा में आके एक छोटे से टाउन में आके अपना बिजनेस स्टार्ट किया। पहले छह महीने में बात करें तो मुझे ये रियलाइज हुआ कि मैं बिजनेस तो बाद में करूंगा, अभी लोगों को बेसिक फाइनेंशियल लिटरेसी की जरूरत है, लोगों को बेसिक फाइनेंस के बारे में नहीं पता। तो हमने फाइनेंशियल लिटरेसी सेशन की स्टार्टिंग करी। जब फाइनेंशियल लिटरेसी सेशन की स्टार्टिंग करी, पहले छह महीने तक मैं रेगुलरली सेशंस ले रहा था, बिजनेस को समझ रहा था, बिजनेस करने की कोशिश कर रहा था। पर हर रात में जाके मैं यही सोचता था, काश मैं अगर अभी आज के दिन मुंबई होता, एक महीना कंप्लीट हो गया, तीन लाख रुपए मेरे हाथ में होते, दो महीना कंप्लीट हो गया, छह लाख रुपए मेरे हाथ में होते, तीन महीना कंप्लीट हो गया, मेरी नौ लाख रुपए की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट हो चुकी है। और यहां पे छह महीने से मैं फ्री के सेशंस कर रहा हूं और एंड प्रोडक्ट मुझे कुछ नहीं मिल रहा। सेटिस्फैक्शन मिलता था बिकॉज मैं फाइनेंशियल लिटरेसी को स्प्रेड कर रहा था, पर मॉनेटरी टर्म्स में कुछ भी नहीं हो रहा था। छह महीने तक कोई भी बिजनेस नहीं होने के बाद फाइनली मेरी लाइफ की सबसे बड़ी बिजनेस की अपॉर्चुनिटी सामने आती है। कोटा में एक कंपनी थी, वो कंपनी बंद होने वाली थी। जितने भी उस कंपनी के एम्प्लॉइज थे उनको 50 लाख रुपीस से 1.5 करोड़ के बीच का कॉर्पस मिलने वाला था as retirement and gratuity fund.
रफली 500 से ऊपर एम्प्लॉयज थे, मतलब रफली रफली कोटा के market में नया 300 से 500 करोड़ का फंड्स आने वाला था। मुझे ये रियलाइज हुआ कि यहाँ पे फाइनेंशियल मिस्टेक्स करने की वापस से बहुत बड़ी दिक्कत आ सकती है, इसीलिए मैंने उन सभी लोगों के लिए फाइनेंशियल लिटरेसी सेशंस करना स्टार्ट किया without any intention of business, पर इवेंचुअली Business आना स्टार्ट हुआ। अगले दो महीने में रफली 40 करोड़ के ऊपर का एयूएम, एसेट अंडर मैनेजमेंट, जितना पैसा म्यूचुअल फंड्स में मेरे पास था because of मी, वो खड़ा हो चुका था। नेक्स्ट एक से डेढ़ साल वापस से गैप, ये एक ब्रेक मिला, बट इसके बाद वापस से बिल्कुल स्लो हो चुका था Business और कुछ भी नहीं चल रहा था। फिर अचानक से वापस से नेक्स्ट गेम चेंजिंग मोमेंट आता है। मैं एक फाइनेंशियल लिटरेसी सेशन दे रहा होता हूं दिल्ली में, यहाँ पे एक लिस्टेड कंपनी के सीईओ उस सेशन को सुन रहे होते हैं, उन्हें मेरा सेशन अच्छा लगता है, वो मुझे अपनी कंपनी में इंट्रोड्यूस कर देते हैं। उसके बाद चीजें अपने आप Business की स्मूथ चलती जा रही थी और मैं Business में सेटल हो चुका था। पर ध्यान रखिएगा, पहले छह महीने बहुत डिफिकल्ट थे। उसके बाद एक साल Business अच्छा चलने के बाद वापस से दिमाग में क्वेश्चन आया, what next? अब सेटल होने की बात थोड़ी है, रुकना थोड़ी है यहाँ पे, नया क्या करें, फाइनेंशियल लिटरेसी को कैसे स्प्रेड करें। Financial literacy by the way अब तक ऑलरेडी राजस्थान गवर्नमेंट ने दो बार अवार्ड दे दिया था फाइनेंशियल लिटरेसी सेशंस के लिए, पर यहाँ पे what next का क्वेश्चन आया और पिक्चर में आया यूट्यूब। एग्जीबिशंस होती थी, मैं लोगों के पास जाता था कि सर आपका फोन दो, मैं आपको एक बहुत अच्छा चैनल सब्सक्राइब करके देता हूं, और मैं अपना खुद का ही चैनल उनसे सब्सक्राइब करवा रहा था। इस तरीके से मैंने पहले 2000 से लेके 5000 सब्सक्राइबर्स पूरे करे। It was not working, efforts full जा रहे थे, बल्कि उस समय सच बात यह है एडिटिंग, रिकॉर्डिंग, शूटिंग, हर एक काम, स्क्रिप्टिंग, हर एक काम मैं खुद कर रहा था in house. One man show था, बट वो शो कुछ भी नहीं था because चल नहीं रहा था। Feb 2020 game changing moment. After almost one year of dedicated efforts, YouTube India मुझे अवार्ड करता है क्रिएटर ऑन the rise के अवार्ड से, और मुझे रियलाइज होता है कि शायद अब कुछ पिक्चर बन भी सकती है। फिर वहां से आप समझ सकते हैं पहले एक साल में 5000 सब्सक्राइबर भी पूरे नहीं होते और अगले एक साल में 4 लाख की जर्नी पूरी हो जाती है, अगले डेढ़ से दो साल में 8 लाख तक की जर्नी पूरी हो जाती है। यहां पे भी वापस से वही बात आ जाती है, क्या फेलियर के बाद आपको बाउंस बैक करने की हिम्मत है? हो सकता है आपकी लाइफ में फेलियर कुछ और हो, पर क्या उसके बाद आपको बाउंस बैक करने की हिम्मत है या नहीं, यही आपके लिए गेम चेंजर होने वाला है। कई बार मैंने कुछ लोगों को यह बोलते हुए सुना है कि मैं आज इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करके क्या करूं, काश मेरे दादाजी ने एमआरएफ के शेयर ले ली होते, टीसीएस के, इंफोसिस के शेयर ले ली होते, तो आज के दिन हम करोड़ों में खेल रहे होते। मैं कहता हूं कोई बात नहीं, आपके दादाजी से गलती हो गई, आपके पोता और आपके पोती आपके लिए ये बात नहीं बोले, इतना आप मेक श्योर कर लीजिएगा। इंडिया में लोगों को भरोसा नहीं होता।
आज के दिन इंडिया में 60% पॉपुलेशन मिडिल क्लास है। मिडिल क्लास धीरे धीरे आने वाले समय में अपर मिडिल क्लास और अपर क्लास में शिफ्ट होने वाली है। पर कैपिटा इनकम इंडिया की आज के दिन 10% से ज्यादा बढ़ रही है, even after the pandemic dip. अगर इनकम बढ़ेगी तो खर्चा बढ़ेगा, खर्चा बढ़ेगा तो इकोनॉमी बढ़ेगी, इकोनॉमी बढ़ेगी तो इंडिया बढ़ेगा। मेरी stock market की जर्नी के तीन इंपॉर्टेंट रूल्स हैं जो आपको हमेशा याद रखना है। सबसे पहले, अगर आप स्टूडेंट हैं, अपनी एजुकेशन पे फोकस कीजिए। Stock market, पैसा, सब कुछ यहीं रहेगा। आपकी एजुकेशन आपके लिए आज के दिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक बार अगर आपने अपने ग्रेविटी फ्री जोन को अच्छा डेवलप कर दिया, अपनी फाउंडेशन स्ट्रांग कर दी, stock market में या किसी भी तरीके से पैसा कमाना आपके लिए डिफिकल्ट नहीं होगा। Second important principle, paper trading, demo trading. हमें कई बार लगता है कि हम डेमो trading करते हुए टाइम हो गया है तो रियल market में हमें पैसा कमाने को मिलना चाहिए। मैंने पांच साल से ऊपर डेमो trading करी थी। एट्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक मैं डेमो trading ही कर रहा था और इस वॉल्यूम की कर रहा था कि आप सोच नहीं सकते, करोड़ में जाते थे वॉल्यूम्स। पर जब रियल market में मैं काम करना स्टार्ट हुआ, मुझे यह रियलाइज हुआ कि डेमो trading में मेरे अपने इमोशन काम नहीं कर रहे थे, यहां पे मेरे इमोशन काम कर रहे हैं और मेरा कैपिटल जीरो हो गया। थर्ड इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल, इवन अगर मेरे कैपिटल जीरो वाली ट्रेड्स को भी मैं जाके एनालाइज करूंगा, 80% ट्रेड्स में मुझे अच्छा प्रॉफिट ही हो रहा था, पर कुछ 20% ट्रेड्स थी जहां पे बहुत हैवी लॉस हो रहा था, जिसकी वजह से मेरे जो साल भर के गेन होते थे, 2-3 महीने के गेन होते थे, वो एक ही झटके में निकल जाते थे। हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आप इक्विटी market में trading कर रहे हैं, इवन अगर आप डायरेक्ट स्टॉक्स में काम करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आपको स्टॉप लॉस लेना नहीं आता, अगर आप अपने स्टॉप लॉस को कि यार मैंने 100 रुपए में बाय किया है, 90 तक मैं इसे होल्ड करूंगा, इसके नीचे गया तो market का मैं इस स्टॉक से निकल जाऊंगा, किसी भी एक पर्टिकुलर trade में 10% से ऊपर का लॉस आपको नहीं होना चाहिए। अगर ये प्रिंसिपल आपने नहीं फॉलो किया तो हमेशा आपको ये लगेगा कि यार मेरे 80% जो ट्रेड्स में प्रॉफिट हो रहा था वो तो मेरी 2-5 ट्रेड्स ही खा गई। 2-5 ट्रेड्स जहां पे मैं इमोशनल हो गया था, एवरेज डाउन करता जा रहा था, वहां पे मुझे मेजर लॉस हो गया। ध्यान रखिएगा इस बात को, जो थर्ड पॉइंट है यही मेरे कैपिटल जीरो होने का सबसे मेन कारण था। एक गीता का श्लोक है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। बेटा तेरे हाथ में कर्म है, कर्म पे फोकस कर। हमारा कई बार बहुत ज्यादा फोकस होता है कि यार मेरा लक काम नहीं कर रहा। लक काम भी करेगा पर पहले तू तो काम कर। सबसे पहले आप कर्म पे फोकस करो जो आपके हाथ में है, फल की चिंता मत करो। And yes, life is all about failures and some success in the end.
josh Talks देख रहे हैं, जाहिर सी बात है कि आप अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। ये जाहिर सी बात है कि आप अपनी जिंदगी को सीरियसली लेते हैं, आप वो सारे स्किल्स एक्वायर करना चाहते हैं जिससे आप जिंदगी में तरक्की कर सकें, लोगों से आगे बढ़ पाएं। और अगर ये सच है तो josh Talks का ही एक ऐप है Josh Skills, जहां एग्जैक्टली इसी चीज को करने के लिए बहुत ही खूबसूरत बहुत सारे कोर्सेज बनाए गए हैं। कोर्सेज जो लाखों स्टूडेंट्स ऑलरेडी ले चुके हैं। ये कोर्सेज स्पेसिफिकली सिर्फ एजुकेशनल नहीं है जहां आप एक्सेल स्किल्स, पावर पॉइंट स्किल्स और ये सब सीख सकते हैं, बल्कि लाइफ स्किल्स भी हैं जहां आप पब्लिक स्पीकर कैसे बना जाए वो सीख सकते हैं, आप कॉन्फिडेंस कैसे एक्वायर कर सकते हैं वो सीख सकते हैं, आप हेजिटेशन के बिना कैसे बोलें वो सीख सकते हैं, आप अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप कर सकते हैं वो सीख सकते हैं। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। तो अगर आपको ये टॉक पसंद आया हो, josh Talks जो करता है वो पसंद है, तो आपको Josh Skills भी बहुत बहुत ही फायदेमंद लगेगा। आज ही डाउनलोड करें Josh Skills का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाएं।
josh Talks अब स्पॉटिफाई एक्सक्लूसिव पॉडकास्ट है, जिसके साथ josh Talks की सभी कहानियां ऑडियो फॉर्मेट में अपलोड होंगी केवल स्पॉटिफाई पर। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप josh Talks पॉडकास्ट को फॉलो कर सकते हैं और सुन सकते हैं ऐसी कई प्रेरणादायक कहानियां सिर्फ स्पॉटिफाई पर।